हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel acccounting masterclass. And इस टाइम हम डिस्कस कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है, जो पिछले साल आया था 2021 में, वो हम लोग इस टाइम डिस्कस कर रहे हैं। और अभी मैं बीएसटी का सब्जेक्ट जो है उसके क्वेश्चन पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं। आने वाले टाइम में हम अकाउंटेंसी के और इकोनॉमिक्स के भी क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक लेक्चर वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। This is my second lecture video. ये मेरा दूसरा लेक्चर वीडियो है जिसमें हम लोग बहुत डिटेल में सॉल्यूशन डिस्कस कर रहे हैं, राइट right? तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से हम आज का लेक्चर वीडियो स्टार्ट करते हैं। So this is the question paper. ये क्वेश्चन पेपर है पिछले साल का बीएसटी का 2021 का जो क्वेश्चन पेपर है ये है, जिसमें हम लोग सेक्शन वन के क्वेश्चन पिछले टर्न पे हमने डिस्कस किए थे। इसमें पांच क्वेश्चन ही डिस्कस हो पाए थे, ठीक है। ऑलरेडी लेक्चर काफी लेंदी हो गया था, आधे घंटे का लेक्चर हो गया था, ठीक है। तो पांच क्वेश्चन डिस्कस हो गए थे। आज हमें ये जो सिक्स क्वेश्चन है ना, यहाँ से आज हमें स्टार्ट करना है। ये जो सिक्स क्वेश्चन है इससे हमें आज स्टार्ट करना है, राइट। लेकिन जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, वेट, ये स्क्रीन डार्क हो गई, हाँ, पर जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये स्कैन कॉपी है। पेपर को मैंने स्कैन किया था तो ये काफी क्लियर नहीं है, ठीक है, तो हमें पढ़ने में प्रॉब्लम आएगी। तो इसीलिए मैंने ये जो पीडीएफ है, जो स्कैन पीडीएफ है, इसको फिर मैंने पीपीटी के फॉर्म में ये जितने भी क्वेश्चन है इनको राइट किया है, ताकि कम से कम क्वेश्चन क्लियर दिखे, तभी पढ़ने में मजा आएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैंने पीपीटी बनाई है। तो मैं आपको ले चलती हूँ उस पीपीटी पे। आज हमें ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, जो ये प्रमोशन स्टोरेज वाला है, इस क्वेश्चन से आज हमें स्टार्ट करना है। तो चलिए पीपीटी देखते हैं। So this is the PPT. ये जो क्वेश्चन पेपर है पीपीटी के फॉर्म में ये है। सबसे पहले तो मैंने लास्ट लेक्चर में ही बताया था, ये जो इंस्ट्रक्शन है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, आप इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ लिया करिएगा, ठीक है। चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या कोई बोर्ड के एग्जाम देने जा रहे हैं, ठीक है, या ग्रेजुएशन मास्टर्स के, ये इंस्ट्रक्शन सबसे पहले ध्यान से हमें पढ़ना चाहिए, ठीक। तो चलिए आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्स से स्टार्ट कर रहे हैं। पांच क्वेश्चन हमने पिछले लेक्चर वीडियो में डिस्कस कर लिए थे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, छठा क्वेश्चन क्या है? The function of marketing that involves physical movement of goods from one place to another is called. ठीक, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करके एक बार क्वेश्चन खुद से भी पढ़िएगा। क्वेश्चन का क्या रहा है कि आपको बताना है वो फंक्शन मार्केटिंग का जिसमें क्या होता है, फिजिकल मूवमेंट ऑफ गुड्स, यानी गुड्स जो है उनका फिजिकल मूवमेंट कराया जाता है from one place to another. तो ऐसे फंक्शन ऑफ मार्केटिंग को क्या कहा जाता है? क्या उसको प्रमोशन कहा जाता है, या ट्रांसपोर्टेशन कहा जाता है, या स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग कहा जाता है, या कस्टमर सपोर्ट सर्विस, क्या कहा जाता है? ठीक, दिस इज द क्वेश्चन. तो चलिए मैं आपको जो हम तरीका फॉलो करते हैं वही करेंगे। मैं आपको चारों ही ऑप्शन के बारे में बता देती हूँ, फिर आप ही डिसाइड कर लीजिएगा कि इसमें से आंसर क्या होगा। ठीक, पहला क्या है? प्रमोशन। पहला क्या है? प्रमोशन। तो प्रमोशन मतलब होता है ब्रांड अवेयरनेस, ठीक है। प्रमोशन मतलब क्या होता है? ब्रांड अवेयरनेस, यानी जो भी ब्रांड है, जो भी कंपनी है, उसके प्रोडक्ट जो है उसके बारे में जो भी टारगेट ऑडियंस है उनको अवेयर करना, उनको एजुकेट करना, ताकि वो लोग कंपनी के प्रोडक्ट, कंपनी की जो सर्विसेज हैं उसको यूज करें। तो दैट इज प्रमोशन। प्रमोशन के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, ठीक है। एडवर्टाइजमेंट वगैरह किया जाता है, न्यूज़पेपर में ऐड निकलता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ऐड, तो दैट इज प्रमोशन। दूसरा क्या है? ट्रांसपोर्टेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन बेसिकली क्या है? इट्स अ, देखिए ट्रांसपोर्ट करना, यानी गुड्स या पर्सन को एक जगह से दूसरी जगह जो मूव uh, कराना, फिजिकल मूवमेंट जो कराना, दैट इज कॉल्ड ट्रांसपोर्टेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या है कि carrying the goods from one place to another, यानी एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जो गुड्स हैं, ठीक है, उनको मूव कराना, दैट इज ट्रांसपोर्टेशन। तीसरा क्या है? स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग। तो ये भी मार्केटिंग का कह लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग, ठीक है। Storage, warehousing and logistic, ये इसीलिए सप्लाई, ये सप्लाई चेन मैनेजमेंट में आप डिटेल में इवन ये पढ़ेंगे। तो स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग नाम से ही समझ में आ रहा होगा, इसमें बेसिकली क्या होता है, जो गुड्स हैं उनको होल्ड करना, उनको प्रिजर्व करके रखना, कब से कब तक? From the time of their production, यानी गुड्स जब प्रोड्यूस हो गए और जब तक वो कंज्यूम नहीं हो जाते, ठीक है, जब तक वो बिक नहीं जाते, ठीक है, सेल नहीं हो जाते, तब तक गुड्स को क्या करना है, स्टोर करना, वेयर हाउस करना, तो ये काम इसमें किया जाता है स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग में। अगला क्या है? कस्टमर सपोर्ट सर्विस। तो कस्टमर सपोर्ट सर्विस का मतलब है कि सपोर्ट, कस्टमर सपोर्ट सर्विस, देखिए नाम से कस्टमर को जो सपोर्ट सर्विस प्रोवाइड की जाती है before the sale and after the sale, यानी कस्टमर को प्रोडक्ट बेचने से पहले और बेचने के बाद कस्टमर को कुछ सपोर्ट सर्विसेज की जरूरत होती है, ठीक है, तो वही है कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज, ठीक है। जैसे अगर कोई प्रोडक्ट खरीदा उसे घर पे इंस्टॉल करना है, ठीक है, या उसकी सर्विसिंग वगैरह है, ठीक, तो that comes under customer support service. या प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई डाउट है कस्टमर को, तो वो हम कॉल करते हैं ना, कस्टमर केयर सेंटर पे कॉल करते हैं, तो वो सब कस्टमर सपोर्ट सर्विस में आता है। तो अब मैंने चारों के बारे में बता दिया है, तो अब मुझे लगता है कि आप बता सकते हैं यहाँ पे आंसर कौन सा सही है। तो option B is the correct answer. इसमें कौन सा सही है? Option B, transportation is the correct answer. ये फंक्शन है मार्केटिंग का, जिसमें फिजिकल मूवमेंट होता है गुड्स का एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर, ठीक। अच्छा, अब आगे बढ़ने से पहले ना मैं आपको एक बुक के बारे में बताना चाहती हूँ। इवन ये जो बुक मुझे काफ़ी अच्छी लगी। एक्चुअली बच्चे मुझसे बहुत पूछते हैं कि मैम क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्जाम की तैयारी करनी है, कुछ अच्छी सी बुक बता दीजिए। तो वैसे तो मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही है, बच्चे मुझसे ग्रेजुएशन के बच्चे भी और मास्टर्स के भी स्टूडेंट मुझसे बुक्स के बारे में पूछते हैं, बट जब तक मैं सेटिस्फाइड ना हूँ मैं किसी बुक को रिकमेंड नहीं करना चाहूँगी। तो इसलिए ये बुक इस समय मैं ऑफलाइन में अपने क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट को इसी बुक से मैं करा रही हूँ, इसी बुक से पढ़ा रही हूँ, सैम्पल पेपर की प्रैक्टिस करवा रही हूँ। तो ये बुक मुझे काफ़ी अच्छी लगी, ओसवाल पब्लिकेशन की बुक है जिसमें 36 Sample Questions papers हैं। और मुझे एक बात इस बुक की और भी बहुत अच्छी लगी कि इस बुक में पूरे जो कॉमर्स स्ट्रीम क्लास 12 का जो कॉमर्स स्ट्रीम का जो पूरे 7 सब्जेक्ट्स हैं, ये देखिए वो लिस्ट दी गई है, वो जो पूरे 7 सब्जेक्ट्स हैं वो उसके सैम्पल पेपर आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक। तो ये बुक अगर आपको परचेज करनी है ना तो आप कर सकते हैं, मुझे ये बुक अच्छी लगी है, ठीक। और इस बुक में जो जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं ये सॉल्व हैं, प्लस ये नए सिलेबस के अकॉर्डिंग CBSE ने जो, अ, सिलेबस है वो रिवाइज किया है, तो as per new syllabus this book has been written. ये बुक नए सिलेबस के अकॉर्डिंग रिटन, अ, राइट की गई है, ठीक है। और जो सैम्पल पेपर है वो जो CBSE ने जो सितंबर 2022 में जो, अ, ब्लूप्रिंट इशू किए थे सैम्पल पेपर के, तो ये जो बुक है ना वो उस सैम्पल पेपर के अकॉर्डिंग लिखी गई है। इसमें जो सैम्पल पेपर है वो उस, अ, मतलब उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो ये इस बुक की काफ़ी अच्छी बात है। प्लस इसमें बहुत मतलब बेटर, बहुत डिटेल कह लीजिए सॉल्यूशन डिस्कस हैं, डिस्कस किए गए हैं और इसमें बहुत सारी ट्रिक्स, बहुत सारी टिप्स भी बताई गई हैं। तो अगर आपको ये बुक खरीदनी है तो आप देख सकते हैं, मुझे ये बुक सही लगी है। इवन मैं अपने ऑफलाइन वाले बच्चों को यही बुक से पढ़ा रही हूँ, इसी बुक से, तो आप देख सकते हैं। और एक बात और है कि ये आपके, अ, कोई भी नियर बाई जो बुक शॉप है वहाँ पे मिल जाएगी, नहीं तो अगर आप इसको ऑनलाइन भी परचेज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से भी इसे खरीद सकते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 क्या है? Identify the principles of management. आपको आइडेंटिफाई करना है principles of management which is given by Fayol. जो फेयोल ने जो प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट दिए थे वो आपको आइडेंटिफाई करना है कि फेयोल ने किस प्रिंसिपल में कहा था, अकॉर्डिंग टू विच, यानी किस प्रिंसिपल में कहा था कि the intent of this principle is to produce more and better work with the same effort. ठीक है, आपको बताना है कि फेयोल के किस प्रिंसिपल में कहा गया कि, अ, ज्यादा more work and better work can be produce with the same effort, ये किस प्रिंसिपल में कहा गया था। ठीक, दिस इज द क्वेश्चन। तो हम जानते हैं हेनरी फेयोल, नाम तो सुना ही होगा। हेनरी फेयोल, इन्हें क्या कहा जाता है? फादर ऑफ, फादर ऑफ, चलिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। This is the question of today session. ये आज के क्वेश्चन, अ, सेशन का क्विज है कि Henri Fayol is called father of dash management. अब आप इसे फिल करिए। हेनरी फेयोल को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ डैश मैनेजमेंट। ठीक है, हेनरी फेयोल ने 14 प्रिंसिपल्स दिए थे। हेनरी फेयोल ने 14 प्रिंसिपल्स दिए थे मैनेजमेंट के। तो ये जो क्वेश्चन है वो उसी से रिलेटेड है। देखिए मैं इस, इसमें चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, मैं चारों के बारे में ही आपको बताती हूँ। देखिए इन्होंने इक्विटी के बारे में कहा था, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन के बारे में कहा था, स्केलर चेन कहा था, डिवीजन ऑफ वर्क कहा था। मैं चारों के बारे में आपको बताती हूँ। ठीक है, देखिए इक्विटी, इक्विटी मतलब होता है समानता। तो इक्विटी क्या कहता है कि equity is a combination of kindness and justice, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल कहता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन में जो मैनेजर है ना, ही शुड बी काइंड, वो काइंड होना चाहिए और वो जस्टिस करे टुवर्ड एवरी एम्प्लॉय, ठीक है, वो पार्शल ना हो। जितने भी एम्प्लॉय, जितने भी वर्कर को मैनेज करता है उनकी तरफ वो क्या रहे, काइंड रहे, जस्टिस करे, ठीक है, भेदभाव न रखे, समानता रखे। तो दिस इज इक्विटी, ठीक। अगला क्या है, स्केलर चेन। तो स्केलर चेन तो मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया है। स्केलर चेन याद है ना, ये हमने पढ़ा था, line of communication, scalar chain, इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते थे बताइए। दूसरा क्विज, आज के लेक्चर का दूसरा क्विज क्या है, इसको क्या कहते थे, याद आ रहा है इसको? तो आप मुझे बताइएगा। वैसे एक बात और मैं बताऊंगी कि क्लास ट्वेल्थ का बीएसटी, इकोनॉमिक्स और अकाउंटेंसी का पूरा सिलेबस मैं अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है और ये सारे कॉन्सेप्ट जितने मैं, जिन पे मैं करा रही हूँ पिछले साल का क्वेश्चन पेपर, ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में पढ़ाए हुए हैं मैंने, ठीक है। तो आपको अगर इनकी थ्योरी पढ़ना है तो आप मेरे चैनल पे वो प्लेलिस्ट रेफर कर सकते हैं। तो स्केलर चेन डिस्कस हुआ है। स्केलर चेन बेसिकली क्या है, चेन ऑफ सुपरवाइजर्स। कहाँ से, टॉप मैनेजमेंट से लेकर के लोएस्ट लेवल तक जो, अ, पर्सन है, जो एम्प्लॉयज है, उनकी जो चेन है, दैट इज स्केलर चेन। तो स्केलर चेन का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि there should be a clear line of communication, एक क्लियर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन होनी चाहिए from top person to lowest person तक, एक क्लियर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन होनी चाहिए। तो यही कहता है स्केलर चेन, ठीक। आप मुझे बताएंगे इसको क्या कहते हैं, ठीक। अगला जो बी ऑप्शन है that is unity of direction. जो बी ऑप्शन है that is unity of direction. तो ये तो नाम से ही समझ में आ रहा है, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन मतलब क्या है कि there should be one head, एक हेड होना चाहिए, एक प्लान होना चाहिए for group of activity having same objective. यानी यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, इसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि हर एम्प्लॉय अलग डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, जबकि ऑर्गेनाइजेशन एक है, ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव एक है, ठीक है, बट हर एम्प्लॉय अलग डायरेक्शन, हर जो ग्रुप है वो अलग डायरेक्शन में काम कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। There should be one head, यानी एक हेड होना चाहिए, एक प्लान होना चाहिए, यूनिटी होनी चाहिए, ठीक है। अ, जो भी काम कर रहे हैं उसका डायरेक्शन क्या होना चाहिए, एक ही होना चाहिए, एक प्लान होना चाहिए, एक हेड होना चाहिए, ठीक, that is unity of direction. अगला क्या है, डिवीजन ऑफ वर्क। तो डिवीजन ऑफ वर्क क्या कहता है, देखिए नाम से समझ में आ रहा है, डिवीजन ऑफ वर्क यानी वर्क को डिवाइड कर दो लोगों के बीच में, ठीक है। अगर कुछ ग्रुप ऑफ वर्कर हैं तो उनके बीच में उस टास्क को क्या करो, डिवाइड कर दो, ताकि more and better work could be perform, ज्यादा से ज्यादा काम हो पाए और बेटर वर्क हो पाए, and with the same effort, यानी हर वर्कर को बराबर काम ही करना पड़ेगा, सेम एफर्ट करना पड़ेगा और ज्यादा प्रोडक्शन हो पाएगा, बेटर प्रोडक्शन हो पाएगा। तो that is division of work, और हर वर्कर अपनी स्पेशलिटी के अकॉर्डिंग काम कर पाएगा। तो यही फेयोल ने अपने प्रिंसिपल में कहा था, ठीक है। तो अब मेरे ख्याल से आपको आंसर समझ में आ गया है, कौन सा आंसर है, option A is the correct answer, division of work. Division of work कहता है कि more and better work could be produce with the same effort, ठीक है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? विच प्रोडक्ट रिलेटेड डिसीजन, यानी प्रोडक्ट से रिलेटेड वो कौन सा डिसीजन है जिसके तहत <coughs> जिसके तहत प्रोवाइड की जाती है detail information about the product on its package. यानी प्रोडक्ट के बारे में उसके पैकेज पे अगर डिटेल इंफॉर्मेशन देनी है, कोई प्रोडक्ट है, ठीक है, उसका जो पैकेजिंग है उस पे अगर डिटेल इंफॉर्मेशन जो दी जाती है वो कौन से प्रोडक्ट रिलेटेड डिसीजन के तहत दी जाती है? क्या वो ब्रांडिंग होती है, क्या वो पैकेजिंग होती है, क्या वो लेबलिंग होती है, या वो ब्रांडिंग एंड पैकेजिंग दोनों है? दिस इज द क्वेश्चन। ये समझ में आया? प्रोडक्ट्स पे जो डिटेल में जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है ना प्रोडक्ट के बारे में, पैकेज पे जो दी जाती है, वो किस प्रोडक्ट रिलेटेड डिसीजन से रिलेटेड है, ठीक। दिस इज द क्वेश्चन। तो चलिए मैं चारों ऑप्शन के बारे में आपको बताती हूँ। पहले देखिए ब्रांडिंग क्या होता है, हम जानते हैं ब्रांडिंग क्या है, यानी किसी ब्रांड को प्रमोट करना, ठीक है, एक पॉजिटिव परसेप्शन कह लीजिए उस ब्रांड के बारे में, पॉजिटिव परसेप्शन बिल्ड करना in the mind of customer, company की अच्छी इमेज बिल्डअप करना, कंपनी के प्रोडक्ट की, कंपनी की सर्विसेज की अच्छी इमेज बिल्डअप करना, दैट इज कॉल्ड ब्रांडिंग। इसको ब्रांडिंग कहते हैं। In the eye of customer, customer के नजरों में प्रोडक्ट की एक बढ़िया इमेज बिल्ड करना, दैट इज ब्रांडिंग, ठीक। पैकेजिंग क्या है? पैकेजिंग मतलब जो प्रोडक्ट है उसको बेस्ट तरीके से प्रेजेंट करना, पैकेज करना, ठीक है, और इस तरीके से प्रोडक्ट को पैकेज करना कि उसकी जो प्राइस है वो डिस्प्ले हो, ठीक है, और जो भी बेनिफिट्स कस्टमर को मिलेंगे उस प्रोडक्ट से वो सब कम्युनिकेट हो पाए, ठीक है, प्लस जो प्रोडक्ट है वो सिक्योर रहे, तो दैट इज पैकेजिंग। ये भी प्रोडक्ट से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है कि प्रोडक्ट की पैकेजिंग किस टाइप की होगी। पैकेजिंग बेसिकली एक प्रोडक्ट को शो करने का तरीका भी है और हर कंपनी कोशिश करती है कि बेस्ट तरीके से प्रोडक्ट की पैकेजिंग करे ताकि प्रोडक्ट डिस्प्ले अच्छे से हो, ठीक। अगला क्या है? लेबलिंग। लेबलिंग तो लेबलिंग बेसिकली क्या होता है, पैकेजिंग तो बढ़िया से कर दी, ठीक है, बट अब उस पर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी तो देनी होगी, ठीक है। आपने देखा होगा किसी भी प्रोडक्ट पे सारी उसकी इंफॉर्मेशन, वो प्रोडक्ट कौन सा है, उसके इंग्रेडिएंट क्या है, उसको किस कंपनी ने बनाया है, कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ है, प्रोडक्ट की एक्सपायरी कब है, उसकी मैन्युफैक्चर डेट क्या है, प्रोडक्ट का बैच नंबर क्या है, सारी इंफॉर्मेशन रहती है ना, तो दैट इज लेबलिंग। ये क्या होता है? ये लेबलिंग होता है। लेबलिंग मतलब detail information about the product that is mentioned there, तो दैट इज लेबलिंग, इसको लेबलिंग कहते हैं, ठीक है। तो अब मेरे ख्याल से आंसर आपको मिल गया है कि कौन सा प्रोडक्ट रिलेटेड डिसीजन है जिसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन दी जाती है, तो वो है लेबलिंग, ठीक है। चौथा ऑप्शन तो होगा ही नहीं, ठीक है, तो option C is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Which step in the process of planning, यानी प्लानिंग uh, का जो प्रोसेस है, प्लानिंग फंक्शन का जो प्रोसेस है, उसमें कौन सा स्टेप है जिसमें हम क्या करते हैं, हम वे करते हैं pros and cons of each alternative, यानी जितने भी ऑल्टरनेटिव हैं उनके pros and cons. Pros and cons मतलब बेनिफिट्स कोई भी ऑल्टरनेटिव है उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या डिसएडवांटेज है, उसको इवैल्यूएट करते हैं किस स्टेप में, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया? प्लानिंग प्रोसेस के किस स्टेप में हम pros and cons of alternative analyse करते हैं, तो दिस इज द क्वेश्चन। तो जब मैंने आपको प्लानिंग पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि प्लानिंग में, प्लानिंग प्रोसेस में देयर आर सेवन स्टेप्स, सात स्टेप्स होते हैं, बताया था ना। अच्छा, प्लानिंग तो आप जानते हैं ना क्या होता है। Planning is basically determining in advance what to be done, how to be done, ठीक है, यानी पहले से एडवांस में डिटरमाइन करना कि हमें करना क्या है, कैसे करना है, कब करना है, सब कुछ, ठीक है। तो दैट इज प्लानिंग। तो प्लानिंग में there are seven step. Planning process की बात करें तो सात स्टेप होते हैं। पहला स्टेप, पहला स्टेप होता है सेटिंग ऑब्जेक्टिव। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव सेट किया जाता है, ठीक है, जो हम काम कर रहे हैं उसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव। दूसरा क्या है, डेवलपिंग प्रीमाइसेस, यानी जो भी एजम्पशंस हैं वो डेवलप करना, डेवलपिंग प्रीमाइसेस, प्लानिंग प्रीमाइसेस, ठीक है। तीसरा क्या है, identifying alternative course of action. अगला क्या है, identifying alternative course of action, यानी कितने ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ठीक है, आइडेंटिफाई करना। तीसरा स्टेप क्या है, आइडेंटिफाई करना कि क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं। चौथा क्या है, इवैल्यूएट करना। अब जितने भी ऑल्टरनेटिव हमारे पास अवेलेबल हैं, अब उनको हम क्या करेंगे, इवैल्यूएशन करेंगे, देखेंगे कि हर ऑल्टरनेटिव के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, क्या प्रोज है, क्या कॉन्स है, क्या बेनिफिट है, क्या डिसएडवांटेज है, ठीक। पांचवा स्टेप क्या है बताइए, पांचवा स्टेप क्या है? पांचवा स्टेप है, अब हम जो एनालाइज कर लिया, अब हम सिलेक्ट करेंगे बेस्ट ऑल्टरनेटिव, सबसे बढ़िया जो ऑल्टरनेटिव है उसको सिलेक्ट करेंगे। फिर छठा स्टेप क्या है, इंप्लीमेंट करेंगे, अब हम प्लान को इंप्लीमेंट करेंगे। सातवां स्टेप क्या है, उसके बाद हम लेंगे फॉलो अप, उसके बाद हम क्या करेंगे, फॉलो अप करते रहेंगे, ठीक है। तो ये सात स्टेप होते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको डिटेल में पढ़ना है तो मेरे चैनल पे आप बीएसटी की जो प्लेलिस्ट है उसमें पढ़िएगा। मैंने एग्जाम्पल लेके ये जो सात स्टेप है बहुत डिटेल में पढ़ाए हैं। तो अब मेरे ख्याल से आपको आंसर मिल गया है कि यहाँ पे किस स्टेप में प्रोज एंड कॉन्स जो ऑल्टरनेटिव के हैं उन्हें वे किया जाता है, तो वो किस में किया जाता है, इवैल्यूएट, इवैल्यूएट किया जाता है ऑल्टरनेटिव कोर्स, ठीक है। जो ऑल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन है उनको इवैल्यूएट किया जाता है। इसमें क्या किया, केवल पहचाना, आइडेंटिफाई किया, डेवलपिंग प्रीमाइसेस यानी एजम्पशंस डेवलप किए, और इसमें क्या किया, सिलेक्ट किया ऑल्टरनेटिव, बट उनको इवैल्यूएट किसमें किया, C, option C is the correct answer, ठीक है। तो चलिए, this was all about today's video. आज का लेक्चर हम यहीं तक रखते हैं, ठीक है। और एक बार लेक्चर ओवर करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि देख लीजिए क्लास ट्वेल्व का मैंने बीएसटी अकाउंटेंसी और इकोनॉमिक्स पूरा मेरे चैनल पे कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, तो आप एक बार पढ़ना चाहें तो वहां से पढ़ सकते हैं। बाकी आप एक बार देख लीजिए, ये वो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है जो मैं अपने चैनल पे अभी तक कवर कर चुकी हूँ। और प्लीज़ हमें मोटिवेट करने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, और मेरे चैनल पे जो अपलोडेड वीडियोस हैं उनके नोट्स चाहिए then you can download my application. आप मेरी एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.